हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे सेवई कस्टर्ड फलूदा की रेसिपी। ये बहुत ही स्वादिष्ट डेजर्ट है, घर की चीज़ों से इसको बनाएँगे। तो फ्रेंड्स आइए देखिए इस रेसिपी को कैसे बनाते हैं। गैस पे एक कढ़ाई चढ़ाएँगे और इसमें डालेंगे आधा टेबल स्पून घी। घी जब अच्छे से गर्म हो जाए तो इसमें ऐड कर देंगे तीन टेबल स्पून सेवई। ये मैंने मार्केट की vermicelli ली है। आप इसकी जगह पे घर की बनी हुई सेवई भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम इसको घी में अच्छे से भून लेंगे। तब तक भूनेंगे जब तक इसका कलर चेंज ना हो जाए। तो लगातार इसी तरह से चलाते हुए हम इसको भून लेंगे। थोड़ी ही देर में सेवई का कलर चेंज हो जाएगा। इस तरह से भून के सेवई की रेसिपी बनाने से बहुत ही अच्छा स्वाद आता है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, अब यहाँ पे सेवई का कलर चेंज हो चुका है। तो अब ये अच्छे से भुन चुके हैं। अब हम इसमें डालेंगे एक कप दूध। दूध में सेवई को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसी तरह से मिक्स करते हुए लगातार चलाते हुए सेवई को दूध में पका लेंगे। मार्केट में भुनी हुई सेवई भी आती है तो आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अब हम इसको ढक देते हैं, ढक के इसको हमें अच्छे से पका लेना है। अब सेवई को ढक के दो मिनट तक अच्छे से पका लेंगे। ढक के पकाने से सेवई जल्दी सॉफ्ट हो जाती है और पक जाती है। तो अब ढक्कन हटा लेते हैं और इसको चला लेंगे। तो ये देखिए सेवई अच्छे से सॉफ्ट हो चुकी है और पक भी चुकी है। तो अभी हम इसको थोड़ा सा और चलाते हुए पका लेते हैं। अब यहाँ पे सेवई अच्छे से पक चुकी है। गैस का फ्लेम लो कर लेते हैं और एक बाउल में डालेंगे एक चौथाई कप दूध। इसमें ऐड करेंगे आधा table spoon vanilla custard powder, एक टेबल स्पून milk powder. दोनों चीज़ों को आपस में अच्छे से मिक्स करते हुए दूध में घोल लेंगे और इस घोल को सेवई में डाल के अब हम इसको मिक्स कर लेंगे। मिक्स करते हुए अभी हमें इसको दो मिनट तक और पकाना है। थोड़ी ही देर में ये दूध गाढ़ा होने लगेगा। तो ये देखिए हल्का हल्का गाढ़ा होने लग रहा है। तो दो मिनट तक अब हम इसको और पका लेते हैं। इस तरह से बहुत ही बढ़िया गाढ़ा कस्टर्ड बनके तैयार हो जाता है। अब हम इसमें ऐड करेंगे चीनी। तो मैं इसमें ऐड कर रही हूँ तीन टेबलस्पून पिसी हुई चीनी। चीनी बाद में ऐड करते हैं, जिससे सेवई अच्छे से पक जाती है। पहले ऐड करने से सेवई पकने में टाइम लगता है। तो पिसी हुई चीनी डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद अब ये अच्छे से बनके तैयार हो चुका है।
ये देखिए तो ये सेवई कस्टर्ड को अब हम गैस बंद कर देते हैं और जब ये ठंडा हो जाए तो इसको आधे घंटे तक के लिए फ्रिज में रख देंगे। तो ये देखिए, गैस का फ्लेम बंद कर दिया है और इसको ठंडा हो जाने के बाद फ्रिज में रखेंगे। अब यहाँ पे मैंने दो टेबल स्पून sabja के बीज लिए हैं, इसको पानी में डाल के पाँच मिनट तक के लिए छोड़ देंगे जिससे कि ये अच्छे से फूल जाएगा। अब यहाँ पे ये देखिए सेवई कस्टर्ड अच्छे से ठंडा हो गया है, फ्रिज में रख दिया था जिससे कि ये चिल्ड हो गया है एकदम। तो अब हम इसको सर्व करते हैं। सर्व करने के लिए एक बाउल लेंगे और इसमें पहले sabja के बीज डालेंगे। ये अच्छे से फूल चुके हुए हैं। तो sabja के बीज सबसे पहले डाल के इसको थोड़ा सा फैला लेते हैं। अब इसके ऊपर तैयार किया हुआ सेवई कस्टर्ड डाल देंगे। तो ये देखिए, अब ये कितना गाढ़ा हो गया है और एकदम चिल्ड है, ठंडा है, फ्रिज से निकाला है अभी इसको। तो इसको डालने के बाद अब हम फ्रूट्स रख देते हैं इसके ऊपर। तो अपने पसंद के फ्रूट्स इसमें ऐड कर लें। मैं यहाँ पे सेब और आम डाल रही हूँ। थोड़े से छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया है फलों को। ड्राई फ्रूट्स भी ऐड कर देते हैं, काजू, बादाम, पिस्ता। और इसके ऊपर थोड़ा सा और ये सेवई कस्टर्ड डाल के और टूटी फ्रूटी डाल देते हैं। टूटी फ्रूटी टोटली ऑप्शनल है। तो फ्रेंड्स, ये देखिए कितना बढ़िया सेवई कस्टर्ड फलूदा बनके तैयार हो गया है। बहुत ही बढ़िया टेस्टी ठंडा ठंडा लगता है ये खाने में। तो फ्रेंड्स, अगर आपको आज की ये रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।